चलो स्टार्ट करते हैं। देखो अब मैंने यहाँ पे ऑलरेडी 10 क्वेश्चन प्रिपेयर कर रखे हैं जो कि टाइप्स ऑफ क्वेश्चन है एक्चुअली में, और यही मोस्ट प्रोबेबली घुमा फिरा के इन्हीं को पूछे जाने हैं। मेजर तीन, तीन टाइप्स हैं यहाँ पे जो मैंने कवर किया है, और जितने भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पे बताऊंगा हर एक का एक्सप्लेनेशन मैं आपको बताऊंगा, चिंता नहीं करना, ठीक। बस जितना मैं बताऊं उसको कहीं ना कहीं की पॉइंट जो भी आपको अच्छा लगे कि अच्छा ये वाला पॉइंट तो याद ही नहीं था मेरे को, तो जो पॉइंट याद ना हो उसको कहीं ना कहीं नोट डाउन करते चलना, ठीक है। देखो सबसे पहले हम क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं, पहले से मैं थोड़ा गैप बना लूँ, यहीं पे मैं क्वेश्चन सॉल्व कर दूंगा। <clears throat> चलो स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास, देखो भाई सबसे पहला क्वेश्चन मेजोरिटी ऑफ द बच्चों को आता होगा। जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है in half wave rectifier what is the output frequency if the input frequency is 50 hertz। अगर उन्होंने इनपुट फ्रीक्वेंसी जो है वो 50 हर्ट्ज दे रखा है यहाँ पे, तो बताओ आउटपुट फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। सबसे पहला सवाल यही है। तो कुछ कितने बच्चों को याद है, कितने बच्चों को पता है, जल्दी से हैंड रेज करो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। मेजोरिटी बच्चों को याद होगा ये बात कि हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर दोनों में पूछ सकते हैं ये, ठीक है। देखो मैं बता भी देता हूँ, थोड़ा जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको इसको। देखो अगर हम हाफ वेव रेक्टिफायर की बात करें, नॉर्मली याद रख लेना, हाफ वेव रेक्टिफायर की बात करें तो जितनी इनपुट फ्रीक्वेंसी होती है उतनी ही आउटपुट फ्रीक्वेंसी भी होती है। लेकिन अगर वहीं पे आपको बोल दिया जाए फुल वेव रेक्टिफायर, हाफ ना है फुल वेव रेक्टिफायर है, तो जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी होगी, मैं इसको आउटपुट लिखता हूँ, एक मिनट, ये न्यू मतलब फ्रीक्वेंसी है और ओ लिख रहा हूं मतलब आउटपुट है, तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी होती है डबल किसकी, इनपुट फ्रीक्वेंसी की, किसमें, फुल वेव में। तो यहाँ पे कौन सा वेव है, यहाँ पे तो भाई साहब हाफ वेव रेक्टिफायर की बात की थी इन्होंने। हाफ वेव रेक्टिफायर में भैया जितना इनपुट होता उतना ही आउटपुट होता था। हम बोल देंगे इसका पहले का आंसर क्या हो जाएगा कि आउटपुट फ्रीक्वेंसी जो होगी, आउटपुट फ्रीक्वेंसी जो होगी वो कितनी हो जाएगी, 50 हर्ट्ज, बेसिक सा है ना। लेकिन यहीं पे याद रखना फुल वेव या फिर हाफ वेव, चेक कर लेना क्वेश्चन में। दूसरा है इसी के आगे कंटिन्यू, देखो क्वेश्चन को पूरा पढ़ा करो। क्वेश्चन में बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं एग्जाम के प्रेशर में क्वेश्चन को पूरा पढ़ते ही नहीं है, कई बार एक ही क्वेश्चन में दो दो सवाल तीन तीन सवाल पूछ रखा होता है, तो बच्चे शुरू के दो आंसर देते हैं, तीसरा आंसर ना देते भाई साहब, तो गलत बात है। देखो what is the output frequency of the full wave rectifier for the same input frequency. लो दूसरा भी पूछ लिया कि अगर सेम इनपुट फ्रीक्वेंसी दूं तो आउटपुट में कितना मिलेगा, फुल वेव में, तो कितना हो जाएगा 100। हाफ है तो सेम मिलेगा और फुल है तो डबल मिल जाएगा, बिल्कुल सही। तो ये राहुल ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, बहुत बढ़िया, शाबाश। और मेजोरिटी बच्चों ने हैंड रेज कर रखा है कि मेरे को आता था, ग्रेट। चलो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन, राइट। इसी के नीचे दूसरा क्वेश्चन, और ये देखो यहाँ से सर्किट स्टार्ट किया मैंने, 5-6 क्वेश्चन जो है सर्किट सर्किट प्ले रखा है, क्योंकि बच्चों को semi conductor के सर्किट में बहुत दिक्कत होती है और उसमें बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहीं पे है, देखो अब ये है what is the reading of ammeter A one and A two in the figure, ठीक है। Given that the diode are ideal and resistance of the ammeter is negligible. Okay, तो अब देखो भाई जैसे मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, एक मिनट, ये देखो अब हम कह रहे हैं कि ये सर्किट है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि दो एमीटर है, ए वन ये रहा और ए टू ये रहा, ठीक है। अब सौरभ मैं कह रहा हूं आपसे कि एक काम करो, मुझे जो डायोड है, ये डायोड है हमारा, वो कौन सा बायस है ये बताओ जल्दी से। फॉरवर्ड बायस में है, रिवर्स बायस में? जल्दी से बताओ कौन है, फॉरवर्ड बायस कि रिवर्स बायस? अरे नो पता है क्या? चलो ठीक है ठीक है ठीक है, फॉरवर्ड बायस में सौरभ, फॉरवर्ड बायस में, और नितिन कह रहा है रिवर्स बायस में। बहुत बढ़िया। एक काम करो, मुझे जरा मार्क करना सबको। देखो भाई सबको पता है कि अगर हम ऐसे करके semi conductor लेते हैं, एक मिनट, ये semi conductor है हमारा जो कि पीएन जंक्शन डायोड है, ये पी है और ये एन है। तो अगर एन हायर पोटेंशियल पे होगा तो रिवर्स बायस है, और पी अगर हायर हायर पोटेंशियल पे होगा तो फॉरवर्ड बायस है। यहाँ पे कौन सा साइड जुड़ा हुआ है, तो एन साइड है यहाँ पे, है ना, ये रहा एन, और एन किससे जुड़ा हुआ है, पॉजिटिव टर्मिनल से। तो एन अगर हायर पे है, एन पॉजिटिव से जुड़ा हो तो रिवर्स बायस होता है ना यार। सौरभ ने गलत आंसर दिया, बताओ मेरे को। ठीक है, आदित्य ने तो आंसर भी दे दिया, यह है कह रहा है रिवर्स बायस और लकी कह रहा है फॉरवर्ड, लेकिन डिलीट कर दिया भाई। ऐसा चलो चलो कोई नहीं। देखो भाई अब अपने पास क्या है कि हम इसमें बोलेंगे कि ये जो डायोड है वो है रिवर्स बायस, और सबको पता है कि जहां रिवर्स बायस हो जाए आंख बंद करके सर्किट को काट दिया करो, उसमें करंट फ्लो नहीं करेगा। ये वाला पूरा सर्किट यहाँ से कट्टिस हो जाएगा ए वन वाले में, पहले वाले में, एम पहले वाले एम मीटर में जो ए वन में करंट होगा वो हो जाएगा जीरो। क्लियर हो गया सबको। लेकिन दूसरा वाले नीचे में कोई डायोड नहीं है, हो सकता था डायोड है, अगले क्वेश्चन में दिखाऊंगा मैं आपको। अब सीधे सीधे करंट यहाँ से फ्लो करेगा, नीचे की तरफ जाएगा। हमें क्या पता है कि रेजिस्टेंस हमें कौन सा काउंट करना है, ऊपर वाला काउंट नहीं करना है, सिर्फ नीचे वाला। नीचे वाला रेजिस्टेंस कितना है, पांच ओम का है ना, और वोल्टेज कितना था, वोल्टेज था दो वोल्ट का, तो हम इसको लिख देंगे। अब हम लिखेंगे भैया हमको करंट निकालना है, तो करंट इक्वल टू, तो बचपन से जानते हैं ओम्स लॉ, वी अपॉन में आर, हाँ या ना बोला। वोल्टेज कितना है पाँच, रेजिस्टेंस कितना है दो, टू पॉइंट फाइव एम्पियर। चलो देखते हैं कितनों ने सही आंसर दिया है। टू पॉइंट फोर, अरे यार कुछ भी करते हो, आदित्य ने टू पॉइंट फोर लिख रखो है, जीरो पॉइंट फोर लिख रखो है, चलो कोई नहीं। क्या सबको समझ में आया कि इस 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 ये जो मेन क्वेश्चन था इसका एक ही मकसद था कि आपको ये बताना कि जहां रिवर्स बायस में जुड़े सर्किट काट के हटा दो, उसमें करंट फ्लो नहीं करेगा। अब इसी के कुछ टाइप के क्वेश्चन दिखाता हूं आपको, देखो जस्ट नीचे आ जाओ, ये वाले। अब देखो यहाँ पे दो डायोड दे रखा है, ठीक, एक जर्मेनियम का है, एक सिलिकॉन का है, और दोनों ही पीएन जंक्शन डायोड है अपने पास। अब मुझे बताओ क्या दोनों ही फॉरवर्ड बायस है? तो इसका जो पी है वो भी किससे जुड़ा हुआ है, पॉजिटिव से, और नीचे वाले का भी जो पी है ट्रायंगल वाला पी होता है, तो ट्रायंगल वाला जो है वो किससे जुड़ा हुआ है, पॉजिटिव से। अगर ट्रायंगल वाला पॉजिटिव एंड से जुड़ा हो, ये वाला पॉजिटिव एंड से जुड़ा हो तो फॉरवर्ड बायस, और फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो करेगा, रिवर्स बायस में करंट फ्लो नहीं करेगा। बेसिक सा, सिंपल सा। तो हम बोलेंगे इस बार किस किस की वजह से करंट फ्लो करेगा, दोनों की वजह से, इधर भी करंट जाएगा और इधर भी करंट जाएगा। इसी का एक क्वेश्चन और ले लो, जस्ट नीचे देखो, ये रहा अपने पास क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में भी फिर से कितने डायोड है, डायोड ढूंढ लो पहले, सबसे पहला काम करा करो डायोड ढूंढ लिया करो इस टाइप के क्वेश्चन में। डायोड कितने हैं, दो, एक तो डी वन है, एक डी टू है। अब देखो भाई बस इतना पहचानना है कि फॉरवर्ड बायस है कि रिवर्स बायस है। तो हम देखेंगे कि ऊपर वाले का, डी वन की बात कर रहा हूँ मैं, डी वन में जो एन है, डी वन में जो एन है, एक मिनट इसको मिटाऊंगा जरा, डी वन में, चलो बताओ डी वन कौन सा बायस है, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, आप ही लोग बताओ डी वन कौन सा बायस है, फॉरवर्ड की रिवर्स? ठीक है रिवर्स बायस, नितिन ने रिवर्स बायस कह दिया है, करण साहू रिवर्स बायस, बहुत बढ़िया। और डी टू की बात करें तो देखो सबको पता है फॉरवर्ड बायस, तो जहां रिवर्स बायस हो जाए, जहां पे एन पॉजिटिव से जुड़ा है, देखो यहाँ पे जो ये वाला पार्ट है वो पॉजिटिव से जाके जुड़ा हुआ है, तो ये हो गया रिवर्स बायस। और बच्चों जहां रिवर्स बायस हो जाए वही सर्किट को काट दिया करोगे भैया ना, जहां रिवर्स बायस हो गया इस वाले में करंट तो फ्लो नहीं करेगा, इसको कट्टिस करके हटा दो, ये सर्किट में है ही ना अपने। दूसरा, अब ये देखो डी टू, डी टू में क्या है कि भैया जो पॉजिटिव वाला एंड है, पॉजिटिव वाला, ये देखो ये वाला, वो जाके जुड़ा है पॉजिटिव से, तो पी अगर पॉजिटिव से जुड़ा तो फॉरवर्ड बायस, और फॉरवर्ड बायस हो जाए तो इसमें करंट फ्लो करेगा, सीधे सीधे ले रहा हूँ। और देखो कुछ बच्चों को अगर ये आता है तब भी ध्यान से सुनते रहना, अगर बार बार एक ही चीज़ को बार बार सुनते रहोगे, जो चीज़ आपको आती है वो भी बार बार सुनते रहोगे तो एग्जाम में जल्दी जल्दी कर पाओगे, वहाँ पे सिली मिस्टेक्स नहीं होंगे, सोचना नहीं पड़ेगा, इसलिए सुनते रहना धीरे धीरे करके, ठीक है। अब देखो हम कह रहे हैं कि ये पॉजिटिव टर्मिनल था, हमको कौन सा वाला सर्किट लेना है, ये वाला सर्किट तो लेना ना हो, तो रेजिस्टेंस कितने बचे, सिर्फ दो, एक तो ये वाला बचा हुआ है और एक ये वाला बचा हुआ, और सिर्फ ऐसे मानो कि ऐसे करके सर्किट सीधा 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 गया, बीच में कुछ है ही ना अपने पास, ठीक। तो हम बोलेंगे ये दोनों रेजिस्टेंस जो है, ये वाला रेजिस्टेंस, ये दो वाला और ये दो वाला, ये दोनों किस में आ जाएगा, सीरीज में। तो जो आर नेट लिखोगे आप इस केस में वो लिखा जाएगा आर नेट इजकल टू में, दोनों सीरीज में है, R one plus R two कर दूंगा तो टू प्लस टू कितना हो जाएगा, फोर ओम, ठीक है। अब मैं कह रहा हूँ वोल्टेज, वोल्टेज कितना दे रखा है अपने को, टेन वोल्ट, हमको रेजिस्टेंस मिल गया, वोल्टेज मिल गया, करंट निकाल दो जल्दी से, वी अपॉन में आर करके, तो दस अपॉन में चार, इट विल बी कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव कह रहे हो, चलो ठीक कह रहे हो फिर तो, ये हो गया टू पॉइंट फाइव, ठीक है बिल्कुल सही। निधि ने भी सही जवाब दिया, D one is reverse bias and D two is forward bias. Sakshi Rawat reverse bias, ठीक है ठीक है ठीक है, आ जाओ। तो इस टाइप का क्वेश्चन समझ में आया, तो मैं फिर से रिवाइज करवाता हूँ आपको। सबसे पहला क्वेश्चन क्या था कि जिसमें रेक्टिफायर में इनपुट फ्रीक्वेंसी और आउटपुट फ्रीक्वेंसी आपको पता होनी चाहिए। हाफ वेव है तो सेम फ्रीक्वेंसी रहेगी, फुल वेव है फ्रीक्वेंसी डबल हो जाएगी। यह था पहला कॉन्सेप्ट आज की क्लास का। दूसरा कॉन्सेप्ट जो आपने अभी देखा सर्किट्स में आते हैं, ये सर्किट में क्या आता है कि जहां रिवर्स बायस आ जाए उस पूरे ब्रांच को काट के हटा दो और फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो करेगा और फिर उसके हिसाब से सर्किट सॉल्व करो आप। ये था दूसरा। तीसरा और इंपॉर्टेंट वो भी सर्किट में ही है, जो ये वाला क्वेश्चन है। देखो मैं इसको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको, ये रहा।
अब इस वाले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना भाई, ये Numerical है मेन। अब इसमें क्या बोला जा रहा है कि figure show a diode connected to an external resistance and a battery. Assuming the barrier potential develop the diode is 0.5 volt. Find the value of current in milli ampere. Milli ampere में करंट निकाल के दो। अब देखो इस पूरे सर्किट में ठीक है, सबको पता चल गया होगा कि पी जुड़ा हुआ है पॉजिटिव से, मतलब फॉरवर्ड बायस है भाई साहब, और फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो करेगा, सबको पता है ये बात तो। लेकिन किसको आता है? साहिल को आता है, ग्रेट, ठीक है। अब देखो यहाँ पे वोल्टेज भी दे रखा है, कुछ बच्चे इस वोल्टेज को नेग्लेक्ट ही कर देते हैं। अब ये वोल्टेज आपको काउंट करना पड़ेगा। काउंट कैसे करोगे कि देखो याद है, अगर मैं बताऊं आपको, अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा होगा तो जिस टाइम चैप्टर पढ़ते हैं हम बताते हैं बच्चों को कि ई मान लो पी है और ई कौन है, एन है, ठीक है। तो जो पोटेंशियल डेवलप होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होता है, वो एन से पी की तरफ होता है। इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो एन से पी की तरफ होता है, समझ रहे हो। और बाहर से अगर कोई आप बैटरी जोड़ते हो ऐसे करके, ऐसे करके, समझ रहे हो, तो ये जो पोटेंशियल है प्लस है और ये माइनस है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी वजह से किधर जाएगा, इधर की तरफ। तो नेट कैसे निकालोगे, माइनस करके। इसीलिए जो वोल्टेज यहाँ पे दे रखा हो और जो वोल्टेज यहाँ दे रखा हो, नेट निकालने के लिए माइनस कर दिया करो। तो हम बोलेंगे चलो समझ में आया हमको। सबसे पहले इस टाइप के क्वेश्चन में जिसमें दो दो वोल्टेज दे रखा हो ना, डायोड का भी वोल्टेज दे रखा हो, वहां पे माइनस करना पड़ता है पहले वी नेट निकालने के लिए। कितना, three minus zero point five, it will be become two point five volt. ये वोल्टेज हमको लेना है, ठीक है। और उसके बाद सुन रहे हो ना मेरी बात, रेजिस्टेंस देखो कितना है, 200 है भैया, तो रेजिस्टेंस ले लेंगे 200, और ओम में है तो ओम में लिख देंगे। करंट निकाल दो, क्या कह रहा भैया, ओम्स लॉ अप्लाई करेंगे, you are right. Ohm's law apply करेंगे तो कितना हो जाएगा, 2.5 अपॉन में 200। अब देखो पॉइंट भी हटा दूंगा, पावर लगा दूंगा 3, और ये ऊपर जाएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा, पता है ना सबको। चलो लिख देता हूँ, कुछ कुछ बच्चों को नहीं पता चलता कभी कभी। तो 2 लिखा, पच्चीस बटे दो, और ये जो 3 जीरो थे इसको ऊपर लेके चले गए तो 10 की पावर माइनस थ्री हो जाएगा ना। अब इसी चीज को करंट का करंट लिखेंगे, पच्चीस अपॉन में दो कितना होता है, 12.5 कह रहे हो, ठीक है। 12.5 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री एम्पियर में है ये, और उन्होंने बोला था मिली एम्पियर में निकाल के दो, मिली मतलब टेन की पावर माइनस थ्री गायब कर दो बस, तो कितना आएगा 12.5 मिली एम्पियर। बहुत बढ़िया। करण साहब कुछ कह रहे हो क्या, फेस कैम नहीं आ रहा मेरा? सबको मेरी वॉइस और चेहरा क्लियर है? Is my voice is clear? जल्दी बताओ, is my voice is clear? कोई दिक्कत तो नहीं हो रही किसी को?
करण साहू कह रहा है चेहरा नहीं दिख रहा। दीपांशु को सब कुछ क्लियर दिख रहा है, thank you thank you. Rahul को भी सब कुछ क्लियर दिख रहा है। Okay okay, got it got it got it. चलो भैया, तो ये था तीसरा टाइप का क्वेश्चन जो आपको समझ में आना चाहिए था, ठीक है। प्लीज हर कोई ना आ, कम से कम 480p पे देखना, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कोशिश करना कि 480p पे देखो ताकि आपको सब कुछ लिखा हुआ क्लियर दिखाई दे। 360 में थोड़ा ब्लर हो जाता है, 480 में या फिर 720 में, और वाईफाई है तो भाई साहब एचडी में देखो फिर तो, है ना। गुन्नू को भी दिखाई दे रहा है, निधि सोनी को भी, ठीक है, बहुत बढ़िया। हर कोई प्लीज फोर एटी पे शिफ्ट कर लो, फोर एटी पे शिफ्ट कर दोगे तो अच्छा दिखेगा आपको ये। चलो आज की क्लास का तीसरा कि अगर तीसरा कॉन्सेप्ट कि अगर हमको दे रखा हो बीच में कि डायोड का भी पोटेंशियल, तो हम उसको माइनस करेंगे एंड then answer निकालेंगे। क्लियर हो गया सबको? तो और चिंता मत करो, कुछ बच्चे इसमें पूछ भी रहे होंगे कि भैया फॉरवर्ड बायस में ही रिवर्स बायस में हो गया तो, वैसे तो बोर्ड में रिवर्स बायस का क्वेश्चन बनेगा नहीं, और बनेगा तो फिर ब्रेकडाउन में चला जाएगा वो। बिफोर जीनर ब्रेकडाउन प्लस होता है और आफ्टर जीनर ब्रेकडाउन माइनस हो जाता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन मैंने पीवाईक्यू सारे हांड लिए, कभी नहीं मिले, कभी मिले ही नहीं कभी। तो ये टाइप, इस टाइप का क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है, इसलिए मैंने आपको यहाँ बता दिया। क्लियर हुआ सबको कि अगर फॉरवर्ड बायस में वोल्टेज दे रखा हो तो माइनस करके फिर आंसर करेंगे। चलो भाई अब आगे मूव करते हैं, चिंता मत करो, बार बार हम समराइज करते रहेंगे ताकि हमें समझ में आए कि हमने क्या पढ़ा है आज। तीन कॉन्सेप्ट पूरे हो गए, ये सारे सर्किट हो गए। अब आते हैं इस वाले पे। ये वाला क्वेश्चन देख के तो कुछ बच्चे खुश हो जाएंगे। क्या कह रहे हो भैया, पहले से आता है ये तो। सबको अंदाजा लग गया होगा कि ये क्वेश्चन किस टाइप का है, जिसमें आपसे बस ये पूछा जाएगा कि भैया बताओ कौन सा फॉरवर्ड बायस में है, कौन सा रिवर्स बायस में है। चलो मैं आपको पूरे दो मिनट देता हूँ, दो मिनट। देखो एक दो तीन चार नंबर दे रखे हैं यहाँ पे, आप जल्दी से टाइप करो कि एक दो तीन चार में से कौन फॉरवर्ड कौन reverse. One is equal to forward या फिर reverse, two is equal to forward या फिर रिवर्स, तीन इक्वल टू फॉरवर्ड या रिवर्स। और देखते हैं किसका चारों आंसर सही जाते हैं। जल्दी करो भाई साहब, जल्दी। चलो स्टार्ट करते हैं, जल्दी करोगे। दो मिनट है, दो मिनट से ज्यादा टाइम अप कर दूंगा। जो जो उन्होंने बोला उनको उनका आंसर बोलूंगा, ठीक है। एक बार क्वेश्चन अगेन सौरभ कुंतल, देखो क्वेश्चन नंबर फोर बोला जा रहा है कि बताइए इनमें से कौन से डायोड में फॉरवर्ड बायसिंग है और कौन से रिवर्स बायसिंग है। ये जो चार मैंने यहाँ पे डायग्राम ले रखा है बच्चा, इसमें कौन फॉरवर्ड में है कौन रिवर्स में है। ये जो डायोड है, ये डायोड है, ये डायोड है, ये डायोड है ना, तो ये बताओ ये जो डायोड है कौन कौन फॉरवर्ड में है और कौन कौन रिवर्स बायस में है, देख के बताना है आपको। यार प्लीज एक साथ भेजो ना सारे। नितिन और निधि ने पहला फॉरवर्ड बता रहे हो, ठीक है। राहुल हुडा ने बोला है कि first is forward, second is reverse, third is reverse, fourth is reverse, ठीक है। राहुल के हिसाब से पहला फॉरवर्ड बायस है, बाकी सारे रिवर्स है।
ओके, पहला फॉरवर्ड, दूसरा रिवर्स, तीसरा फॉरवर्ड, चौथा फॉरवर्ड। याया ने बोला है, याया के हिसाब से दूसरा रिवर्स है, बाकी सारे फॉरवर्ड है, ठीक है। आदित्य पहला फॉरवर्ड, दूसरा रिवर्स, तीसरा रिवर्स, चौथा फॉरवर्ड, ठीक है। हर्षित ने पहला फॉरवर्ड बोला है, बताओ। दीपांशु ने भी पहला फॉरवर्ड बोला अभी तक, ठीक है, ठीक है। देखो अब मैं पहले विनर अनाउंस कर दूं भाई साहब, विनर अनाउंस कर दूं पहले। लेट मी अनाउंस विनर। अभी तक में जितने मैंने मैसेज चैट पढ़े हैं उसमें विनर भाई एक ही बच्चा है और वो है Aditya Pal. Aditya Pal is absolutely right. पहला फॉरवर्ड है, दूसरा रिवर्स है, तीसरा रिवर्स है और चौथा फॉरवर्ड है। देखो ये टाइप का क्वेश्चन जितना सिली आपको लग रहा है, एग्जाम में गलती करके आ गया ना, एग्जाम हॉल से निकलते ही आपको बड़ी दुख, मतलब दुख होगा भाई साहब कि बताओ इसे सिंपल सा क्वेश्चन जिसमें फॉरवर्ड बायस रिवर्स बायस पता करना है, उसमें भी हम अपने से गलती हो गई। और ऐसे करके एक एक नंबर बच्चे कटवाते हैं ना, तो वो आ जाते हैं 90 से 95 से नीचे। अब सोचो पांच क्वेश्चन में भी एक एक नंबर कट गए तो हो गया 95 से नीचे, और गलती से सब में आधे आधे नंबर कटने लगे तब तो भाई सब 90 से भी नीचे आ जाते बच्चे। इसलिए आराम से संतुष्टि से देखा करो। देखो सबसे पहला क्या है अपने पास, एक मिनट बस। देखो भाई पहले वाले क्वेश्चन में हमें बस ये देखना है, पी को ढूंढ लो। पी मतलब ट्रायंगल, ट्रायंगल हमेशा हायर पोटेंशियल पे होना चाहिए। ट्रायंगल अगर हायर पोटेंशियल पे है तो फॉरवर्ड और नहीं तो रिवर्स, ठीक है गुन्नू। तो हम पहले वाले क्वेश्चन देखेंगे कि ट्रायंगल ये रहा, ट्रायंगल किससे जुड़ा हुआ है, सात से। क्या सात पांच से बड़ा है? हाँ, तो फॉरवर्ड बायस, सीधे सीधे पहला वाला हो गया फॉरवर्ड बायस। दूसरे वाले में आ जाओ, देखो ये जो सिंबल दे रखा है, जो मल्टीपल ये जो बना रखा है इन्होंने, इसका मतलब होता है अर्थिंग। और जहां बच्चों अर्थिंग हो वहां पे वोल्टेज हम लेते हैं जीरो, वहां पे हम लिख देंगे V is equal to zero. अब इसका P ढूंढो, P कहाँ है? P मतलब ट्रायंगल, ये रहा ट्रायंगल। अब ट्रायंगल किससे जुड़ा हुआ है? जीरो से। और क्या जीरो और ये प्लस टू है, तो प्लस टू बड़ा हुआ ना, और ये ट्रायंगल किससे जुड़ा हुआ है? जीरो से, नीचे से। तो अगर P लोअर पोटेंशियल पे जुड़ा हुआ है तो रिवर्स बायस, तो ये हो गया रिवर्स बायस। फिर से इसमें P किससे जुड़ा हुआ है? माइनस दस से, और VA क्या है? वोल्टेज जीरो, तो माइनस दस इज स्मॉलर देन जीरो ना, तो फिर से ये भी क्या हो जाएगा? रिवर्स बायस। इसमें भी हम रिवर्स बायस कर देंगे ऐसे करके। अब अगला देखो, चौथा और लास्ट। अब देखो बच्चों को यहाँ पे भी गलती होती है, अब दो वैल्यू माइनस में दे दो तो उनको पता ही नहीं चलता कौन सा बड़ा है कौन सा माइनस। भाई माइनस फाइव जो है वो ग्रेटर है माइनस ट्वेल्व से, minus five is greater than minus twelve, समझे? तो जो P है वो माइनस फाइव पे है, यानी कि ग्रेटर पोटेंशियल पे है, तो कौन सा बायस हो जाएगा? फॉरवर्ड बायस हो जाएगा। बाकी बच्चों ने आंसर दिए, बहुत अच्छा आंसर दिया, लेकिन एक से चूक गए थे, और जितने मैंने मैसेज पढ़े उतने में आदित्य का सही था।
ठीक है, गुन्नू से भी बस एक गलती हो गई थी। चलो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया, शाबाश। क्लियर हो गया सबको? वंदना को क्लियर हो गया। पी अगर हायर पोटेंशियल पे है तो फॉरवर्ड, पी अगर लोअर पोटेंशियल पे है तो reverse, as simple it is. चलो जल्दी से एक समराइज करते हैं ताकि हमें कॉन्सेप्ट याद होते रहे। तो क्लास लेने का आपको फायदा करवाना है मेरे को, जैसे भी करो आप, तो मैं आपको याद करा दूंगा कि कौन से कॉन्सेप्ट में क्या था। आ जाओ वापस एक बार ऊपर चल के रिवाइज करते हैं। सबसे पहला कॉन्सेप्ट था, याद आ गया होगा कि रेक्टिफायर में हाफ वेव में सेम फ्रीक्वेंसी रहती है, फुल वेव में डबल हो जाती है फ्रीक्वेंसी। ठीक, मेरे साथ रिवाइज करते रहना मन मन में, सुनते मत रहना बस। दूसरा क्वेश्चन आता है सर्किट में कि भैया जहां रिवर्स बायस आए वहीं सर्किट काट देना है और बाकी V equal to I R लगा देना है। सेम चीज इसमें था। तीसरा कॉन्सेप्ट आज की क्लास का कि अगर डायोड फॉरवर्ड बायस में है और उसके ऊपर वोल्टेज भी लिख रखा है गलती से, तो हम सिर्फ नेट वोल्टेज निकालेंगे कैसे, माइनस करके। अगर वोल्टेज नहीं लिखा है तो सीधे सीधे V equal to I R लगा देंगे। अगर वोल्टेज लिखा हुआ है डायोड पे तो हमें उसको पहले माइनस करना पड़ेगा नेट वोल्टेज निकाल के, फिर V equal to I R लगाना है। क्लियर? उसके बाद तीन कॉन्सेप्ट हो गया अपना। चौथा कॉन्सेप्ट आज का यही था कि जिसमें हमें बस ये पता करना है कि फॉरवर्ड बायस है कि रिवर्स बायस है। Got my point? बस पी को देख लिया करो, पी अगर हायर पे है तो फॉरवर्ड, पी अगर लोअर पे है तो रिवर्स। चलो भाई साहब मूव करते हैं अगले पांचवें क्वेश्चन पे। अब देखो पांचवा क्वेश्चन अब कुछ थियोरेटिकल क्वेश्चन है, Semi conductor थियोरेटिकल चैप्टर है, अच्छा क्वेश्चन, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनता है और हो सकता है यहाँ से केस स्टडी भी बन जाए, तो ध्यान से सुनते रहना। देखो भाई पांचवा क्वेश्चन जो है वो मिक्स टॉपिक का क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन बोला जा रहा है numerical relate to difference between forward bias and reverse bias. देखो कुछ भी कई बार क्वेश्चन क्या होता है उल्टे सीधे इंग्लिश बना के दे देते हैं, तो बस आप अपने मतलब की लाइन ढूंढ लिया करो। मुझे क्या समझ में आया कि ये समझ में आ रहा भाई साहब मेरे को तो कि यहाँ पे कह रहा है कि डिफरेंस, सिमरन का कह रहा है ये कि difference between forward bias and reverse bias करो, इतना समझ में आया। सबके नोट्स में डिफरेंस है फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस का, कितने पॉइंट का, छः छः पॉइंट सात सात पॉइंट का अवेलेबल करा रखा है मैंने। अगर आपके पास है तो बहुत बढ़िया, वरना आज ही टेलीग्राम के लिंक पे मैंने पूरा Semi conductor के लिंक भेजे जिसमें छह से सात पॉइंट का डिफरेंस है। तीन नंबर में आया तो छह पॉइंट, दो नंबर में आया तो चार पॉइंट। ये भी सुन लो भाई, नंबर के हिसाब से लिखना बोर्ड में। अगर वो टू मार्क्स का है तो आप सिर्फ उसमें चार डिस्टिंक्शन पॉइंट लिख के दोगे, एक दो तीन चार ऐसे करके चार पॉइंट लिख के दोगे ताकि टीचर आधे आधे नंबर को कंसिडर कर सके। ये मत करना कि दो में पांच पॉइंट लिख के आ रहे, तीन पॉइंट लिख के आ रहे, ऐसे मत करना। और गलती से तीन नंबर का डिफरेंस आएगा तो नहीं, वैसे आ गया तो छह पॉइंट, मेनली डिफरेंस दो नंबर में ही आता है। क्लियर हो गया सबको? ओके। अब देखो क्वेश्चन इसी के आगे नीचे मिक्स है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, state how the thickness of the depletion region change when the PN junction diode is forward bias and reverse bias. मैं सच बता रहा हूँ, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। पीवाईक्यू पलट के देखोगे बार बार पूछा गया दो चीजों को लेके, एक तो बैरियर पोटेंशियल को लेके और एक इलेक्ट्रिक फील्ड को लेके, कि बताओ फॉरवर्ड बायस कर दिया इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होगा, बताओ रिवर्स बायस कर दिया इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होगा। नहीं ना बताओ फॉरवर्ड बायस कर दिया तो इलेक्ट्रिक बैरियर पोटेंशियल का क्या होगा, इंक्रीज की डिक्रीज, ऐसे पूछते हैं वो।
चलो रिवर्स बायस कर दिया तो बैरियर पोटेंशियल का क्या होगा, इंक्रीज की डिक्रीज। तो मैंने लिखवा रखा है यार छः छः पॉइंट का, मैं एक बार दिखा भी देता हूँ आपको। मैं आज ही मैंने टेलीग्राम पे ये लिंक भेजा है, एक बार देखो, ये देखो भाई, ये हमारा टेलीग्राम का ग्रुप, इसमें मैंने आज ही भेजा था। कहाँ है, कहाँ है, ये रहा semi conductor. Semi conductor में आपको कौन सा पार्ट याद करना है, मैंने सबसे शॉर्ट वे में लिखवाया है, कोई पैराग्राफ वैराग्राफ नहीं लिखवाया, आपको पता है। कुछ बच्चों को तो याद भी होगा, हमारे नॉर्मल बच्चों को। एक मिनट बस ये डाउनलोड हो जाए फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो वो साइड के मैसेज ना पड़ेगा कोई, ना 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 नज़र नहीं जानी चाहिए साइड के मैसेज पे, डिलीट करके रखता हूँ मैं, ये बिल्कुल ही बुद्धू समझो मेरे को। चलो भाई आ जाओ। देखो अब ये जो नोट्स हैं इसमें मैं आपको ये वाला जानबूझ के दिखा रहा हूँ ताकि बच्चों को समझ में आए कि कहाँ से पढ़ना है। एक मिनट बस, और कोशिश करना इसको आज ही याद कर लो जो हिस्सा मैं दिखा रहा हूँ। फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में जैसे लिखवाया गया वैसे डिफरेंस याद करोगे, बहुत ईजिली याद हो जाएगा। ये ये वाला हिस्सा जो है अपने पास छह पॉइंट का डिफरेंस लिखा रखा मैंने यहाँ पे। देखो किस किस को लेकर लिखा रखा है, एक मिनट। देखो अब यहाँ पे फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस, ये मेरा मार्कर काम नहीं कर रहा है अभी, तो मैं ऐसे ही समझा देता हूँ, देख लेना। फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस लिखा हुआ है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का क्या होगा, विड्थ ऑफ डिप्लीशन रीजन का क्या होगा, ड्रिफ्ट वेलोसिटी, डिफ्यूजन करंट। तो देखो फॉरवर्ड बायस में शुरू के चार चीजें डिक्रीज होती है, कौन कौन, electric field, electric potential, drift of width of depletion region और ड्रिफ्ट वेलोसिटी। ऐसे करके यहाँ से फॉरवर्ड बायस में कब डिक्रीज होगा और रिवर्स बायस में कौन इंक्रीज होगा, ये याद कर लेना बस, ठीक। चलो वापस बैक टू द क्वेश्चन आते हैं। सबको समझ में आ रहा है ना? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। प्रियांशु कुमार, चलो आ जाओ आ जाओ। देखो भाई अब हम क्या करेंगे कि हमको ये समझ में आया कि चलो फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में डिफरेंस याद करना है। ये आज का पांचवा पॉइंट था आपका, जिसमें फॉरवर्ड बायस रिवर्स बायस में डिफरेंस याद कर लेना एक नंबर में आएगा, और उस टाइम पे गलती करके आया ना तो फिर अफसोस होता है बच्चों को, अच्छा लिखा लिखा है तो था, याद ही कर लेता मैं। फिर इसके अगले क्वेश्चन में देख लो, मैं जल्दी जल्दी क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। How does the thickness of depletion region vary with in reverse bias. देखो फिर से वही क्वेश्चन पूछ लिया, इस बार थिकनेस को पूछ लिया कि विड्थ ऑफ डिप्लीशन रीजन का क्या होगा, कभी इलेक्ट्रिक फील्ड, कभी पोटेंशियल, कभी विड्थ ऑफ डिप्लीशन रीजन, तो कभी बैरियर पोटेंशियल। तो ये सेम क्वेश्चन है जिसमें आपको बस डिफरेंस पढ़ना है फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में, वो भी नोट से जाके। छह पॉइंट का छह पॉइंट्स ऊपर कभी नहीं पूछेंगे, पूछ ही नहीं सकते हैं वो, मैक्सिमम मैक्सिमम छह पॉइंट है। तो ये पांचवा पॉइंट था कि difference between forward bias and reverse bias. देखो भाई छठे क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, चिंता मत करो, ज्यादा देर की क्लास नहीं लूंगा, मैक्सिमम एक घंटे की क्लास होगी और आपको सारे चैप्टर के मेन मेन टॉपिक याद हो जाएंगे, ठीक है। और इसको मेन मेन टॉपिक के साइड में लिख लेना कहीं पे। चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक। देखा भाई, मैं इसमें आपको ग्राफ भी याद दिलाता हूँ, इसके बहुत घुमा फिरा के बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कह रहा है दीपांशु, वो कह रहा है why is the conductivity of an N type semiconductor is greater than that of P type semiconductor. कैसे ना बच्चों को पता है, ये तो रटा होगा ये वाला आंसर आप लोगों ने कि देखो सबको पता है कि पी और एन टाइप के दो होते हैं, तो पी टाइप और एन टाइप में से एन टाइप की कंडक्टिविटी ज्यादा होती है, और काहे होती है? किसी ने मैसेज किया मेरे को बताओ मेरे को, why N type conductivity, sorry N type semiconductor has more conductivity than P type semiconductor. Nitin कह रहा मेरे को पता है, तो बता दो भैया, जल्दी बता दो यार, कोई ना, गांव वालों को सबको बता दो, बताओ जल्दी से जल्दी बताओ मेरे को, जल्दी बताओ क्यों एन टाइप की कंडक्टिविटी ज्यादा होती है as compare to P type semiconductor. और इसका आंसर रट लेना। ट्राइवेलेंट एटम, राहुल हुडा, राहुल हुडा कह रहे हैं कि ट्राइवेलेंट एटम ज्यादा होता है। ओहो, not the accurate answer जो है टू द पॉइंट वाला। Number of electron is more, Parul ने कहा है, लेकिन Parul sad news, this is not the accurate answer. Number of electron is more, Nitin, Nitin भी सेम कह रहा है। सर जी मैं भी हूँ। नमन दुबे, नमन दुबे यार, नमन दुबे तो इलेवेंथ क्लास में हो लगता है मेरे को। कोई नहीं, पढ़ लो, आज ही पढ़ लो, चलेगा। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, चलो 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 मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ। देखो भाई, आपको क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि कंडक्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, हाँ निधि ने बिल्कुल सही आंसर दिया भाई। मोबिलिटी और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है ठीक है ठीक है, दोनों आंसर देना इज गुड बात। एक नंबर का क्वेश्चन आएगा ये, और एक नंबर में सीधे सीधे आप आंसर लिख सकते हो कि पहले बार देखो मोबिलिटी को लेकर जरूर लिखना, क्योंकि मोबिलिटी जो होता है, मैं दूसरे पेन लेता हूँ, रुक जाओ, ये मिटा दो इसको। मोबिलिटी, इसका मेन रीजन यही दोगे आप कि mobility of electron is greater than of mobility of hole. Mobility of hole, जो मोबिलिटी होती है यानी कि जो मूव करने की कैपेसिटी होती है इलेक्ट्रॉन की ज्यादा होती है और होल्स की कम होती है, समझ रहे हो। इसीलिए इलेक्ट्रॉन जिसमें ज्यादा है उसमें करंट जल्दी जल्दी फ्लो कर जाएगा। तो mobility of electron is greater than mobility of holes and N type has more electron.
than P type. बस इतना सा आंसर आपको लिखना है एक नंबर में, जितना मैंने लिखा है उतना भी लिख दोगे एक्यूरेटली टीचर एक नंबर देगा, कहीं से भी नंबर नहीं काट पाएगा। दोनों पॉइंट मैंने लिख दिया कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं और भैया सबको पता है एन टाइप में इलेक्ट्रॉन की मात्रा ज्यादा होती है, इसीलिए उसकी कंडक्टिविटी ज्यादा होती है, वो करंट जल्दी जल्दी पास कर देगा। देखो इसी में क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ ले तो रोना मत कि क्वेश्चन, अब मैंने सब बच्चों को बता रखा है कि अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। बोर्ड में ये मत सोचना कि सब कुछ पढ़ा पढ़ाया मिल जाएगा, वहां पे दिमाग लगाना पड़ सकता है आपको। जैसे इसी में एक और क्वेश्चन बना देता हूँ अभी, चलो देखते हैं कितने बच्चे अभी दिमाग लगा पाते हैं, ठीक है। बताओ, बेसिक सा क्वेश्चन है कि पी टाइप semi conductor है और एन टाइप semi conductor है, दोनों को मैंने 50 वोल्ट से जोड़ दिया। सुन रहा मेरी बात? एक पी टाइप semi conductor है, एक एन टाइप semi conductor है और दोनों को मैंने 50 वोल्ट से जोड़ दिया, तो बताओ किसमें करंट ज्यादा फ्लो करेगा, पी टाइप में या एन टाइप में? करंट किसमें ज्यादा फ्लो करेगा, किसमें ज्यादा करंट फ्लो करेगा, पी टाइप में या फिर एन टाइप में? बेसिक सा क्वेश्चन है और एक नंबर का क्वेश्चन है ये। चलो मैं कमेंट पढ़ता हूँ, देखते हैं कौन आंसर देता है। पी टाइप और एन टाइप में। ओके नमन ट्वेल्थ में हो, ठीक है ठीक है ठीक है, एन टाइप में बिल्कुल सही। तो यार प्लीज नाम से आया करो, बिल्कुल सही। विवेक या, या सौरभ बिल्कुल एन टाइप में, समझ गए। तो जरूरी नहीं है कि रटा रटा ये चीज ही आ जाए, कुछ भी पूछ लेंगे भाई, सबको पता है कि एन टाइप में कंडक्टिविटी ज्यादा होती है, करंट ज्यादा फ्लो करेगा। किसमें कम करंट फ्लो करेगा? पी टाइप में। किसमें रेजिस्टेंस ज्यादा होगा? तो पी टाइप में रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, तभी तो करंट ज्यादा फ्लो कर रहा है। तो इस टाइप के मिक्स क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल बन सकते हैं एक नंबर में या फिर एमसीक्यू में, घबराना मत, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आज का छठा concept, six topic six concept, clear. चलो मूव करते हैं सातवें क्वेश्चन पे। पता है आप लोग पहले तो मन लगा के बीस पच्चीस दिन पढ़ो, ताकि रिजल्ट वाले दिन गर्व सा महसूस हो, और जिस दिन रिजल्ट आएगा ना, नंबर आ गया भाई साहब, सब कुछ याद आता है, सारी मेहनत याद आती है कि कितनी मेहनत की थी मैंने, मेरे दोस्त क्लास नहीं जा रहे थे, मैं जा रहा था, बच्चे घूम रहे थे, मजे मार रहे थे, लेकिन मैंने क्लास ली थी। आपको सारी मेहनत नजर आ जाएगी आपकी। <laughs> और नंबर नहीं आए तब भी याद आती है मेहनत, ये भी याद रखना कि मेहनत करी नहीं थी। अभी 20 दिन है, 20 दिन लगा के दबा के पढ़ाई करो भाई साहब, बार बार एक ही चीज़ को रिवाइज करते रहो, बार बार रिवाइज करते रहो, बार बार रिवाइज करते रहो। 20 दिन के बाद एग्जाम, एग्जाम के बाद तो 3 महीने की छुट्टी मिलती है। आपका एडमिशन जाके जुलाई अगस्त, अगस्त में तो स्टार्ट होता है, सितंबर में जाके कॉलेज पहुंचते हैं बच्चे, बहुत टाइम मिलेगा छुट्टी मनाने के लिए, अभी नहीं मनानी। चलो क्वेश्चन नंबर 7 की बात करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, तो कह रहा है क्वेश्चन कि पीस ऑफ कॉपर, ठीक है, and silicon, okay, are cooled from room temperature to 80 kelvin. दोनों को कूल किया गया है, ठंडा किया गया है। अब सबको टॉपिक याद आ गया होगा, ये ठंडा करते हैं तो semi conductor में रेजिस्टेंस जो है वो डिक्रीज हो जाता है। मैं ये वाला ग्राफ अगर आपने बार बार देखा होगा, ये किसका ग्राफ बनता है, रेजिस्टेंस का, किसके साथ, टेम्परेचर के साथ। और semi conductor का जो होता है ग्राफ वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल ऐसा जा रहा होता है। इसका मतलब क्या है कि रेजिस्टेंस will decrease किसके साथ? ऑन कूलिंग। अगर कूल कर दोगे तो resistance, oh sorry my mistake, my mistake, वापस वापस वापस, let me read write it, rewrite it, वापस वापस। देखो, इसका मतलब है कि टेम्परेचर बढ़ाने पे रेजिस्टेंस घटेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल जा रहा है ना, तो अब भावनाओं में बह गया, मेटल सोच रहा था मैं, वापस आ जाओ। देखो तो हम क्या बोलेंगे Semi conductor में कि on increasing temperature, on increasing temperature, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाएँगे रेजिस्टेंस किसका, of semiconductor, of semiconductor decrease हो जाएगा। रेजिस्टेंस जो है टेम्परेचर के बढ़ने पे डिक्रीज होता है सिर्फ और सिर्फ Semi conductor में, बाकी सब में इंक्रीज होता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोला गया कि ठंडा किया गया है, तो टेम्परेचर के बढ़ाने पे रेजिस्टेंस घट रहा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हुआ, resistance is inversely proportional to temperature. मैं कह सकता हूँ ऐसा करके कि अगर टेम्परेचर को बढ़ाओगे तो रेजिस्टेंस घटेगा, लेकिन टेम्परेचर को घटाओगे तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा, तो क्वेश्चन क्या बोला है, what will be the effect on their resistance. ठंडा करने पर रेजिस्टेंस का क्या होगा, ठंडा करने पर रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, सिंपल सी बात है, सबको समझ में आया। और इसी के अगले क्वेश्चन में मैंने जानबूझ के एक और क्वेश्चन ऐड कर रखा है ताकि समझ में आए कि किस किस लैंग्वेज में पूछ सकते हैं क्वेश्चन को। देखो भाई अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कह रहा है कि how does the conductivity of the semiconductor varies with temperature. Conductivity का क्या होगा, मैंने बोला था ना कि कुछ भी सवाल पूछ लेगा। ये हमने किसके बारे में पढ़ा, रेजिस्टेंस के, रेजिस्टेंस के बारे में, कि चलो भैया समझ में आया कि टेम्परेचर बढ़ाऊँगा तो रेजिस्टेंस घटेगा, टेम्परेचर घटाऊँगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा। ये कॉन्सेप्ट समझ में आया। अब दूसरे में ही देखो क्या पूछ लिया उन्होंने, रेजिस्टेंस ना पूछा, कंडक्टिविटी पूछ दी। अब कंडक्टिविटी तो जितना ज्यादा रेजिस्टेंस कंडक्टिविटी उतनी कम, तो और उल्टा चला जाएगा। तो यहाँ पे कॉन्सेप्चुअली दिमाग लगाना पड़ेगा आपको कि भैया मुझे क्या समझ में आता है, कंडक्टिविटी को मैं सिग्मा से डिनोट कर रहा हूँ, जैसे जैसे मैं टेम्परेचर बढ़ाऊँगा रेजिस्टेंस घटेगा, कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी, रेजिस्टेंस कम होने पर करंट जल्दी फ्लो करेगा। तो आप सीधे सीधे नोटेशन याद रख लो कि conductivity is directly proportional to temperature for semiconductor. Semiconductor की बात कर रहे हैं हम, सी एस मतलब सॉरी एस सी मतलब Semi conductor है। ये दूसरा कॉन्सेप्ट हो गया हमारा कि रेजिस्टेंस की बात करें तो इन्वर्सली है, और कंडक्टिविटी की बात करें या फिर करंट की बात करें, करंट और कंडक्टिविटी एक ही है। करंट और कंडक्टिविटी की बात करें तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे करंट बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे टेम्परेचर घटाओगे करंट घटता जाएगा। समझ में आया सबको? तो ये था सातवां कॉन्सेप्ट ऑफ Semi conductor. समझ रहे हो? ज्यादा नहीं है, दो तीन कॉन्सेप्ट और है बस। और ये तो अच्छी बात है कि आप लोग सुन सुन के सारे कॉन्सेप्ट अभी क्लियर कर रहे हो।
यार मैं मैं अभी कौन पूछ रहा है ये? भैया जी आप कितने साल के हो? मैं ज़्यादा साल का थोड़ा ना हूँ, मैं पच्चीस साल का हूँ पिछले दो तीन सालों से। पच्चीस साल से एज ना बढ़ती मेरी, देखो मैं कितना स्मार्ट ही दिख रहा हूँ। और ड्यू टू मोबिलिटी, हाँ अब आंसर आ रहा है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आई होप कि आपको सातवां कॉन्सेप्ट आ गया होगा, जिसमें हमें पता चला कि वो रेजिस्टेंस पूछ सकते हैं टेम्परेचर के साथ, कंडक्टिविटी पूछ सकते हैं टेम्परेचर के साथ, और या फिर करंट पूछ सकते हैं टेम्परेचर के साथ। ये हमारा सातवां कॉन्सेप्ट था। क्लियर हुआ सबको? <clears throat> ठीक है ठीक है, गॉट इट। चलो भाई अब अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तीन क्वेश्चन और है मेरे पास और तीन मेन कॉन्सेप्ट ही है ये। चलो question number eight, question number eight और क्वेश्चन नंबर नाइन और क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो अलग है। क्वेश्चन नंबर एट और नाइन सेम कॉन्सेप्ट पे है, आपको एक मैं समझाऊंगा, एक आपको होमवर्क के तौर पे दे दिया जाएगा। क्लियर है? एक मैं समझाऊंगा और एक मैं आपको होमवर्क के तौर पे दे दूंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। ये रहा हमारे पास। और किसी को कुछ समझ में ना आए तो पूछ लेना भाई डाउट में, मैं बीच बीच में मैसेज पढ़ लूंगा आपके, ठीक है। चलो question number eight, question number eight कह रहा है कि a semiconductor has equal electron and holes concentration that is six into ten की पावर एट पर मीटर क्यूब। बच्चों इसको हम नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन कहते हैं, आपको याद होगा। ये कह रहा है कि पहले नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर डेंसिटी ऑफ होल जो है वो दोनों बराबर हैं, और वो लिखा हुआ है सिक्स इंटू टेन के पावर एट पर मीटर क्यूब। जहां पे ये पर मीटर क्यूब दिखे ना, या फिर कंसंट्रेशन लिख दे या फिर नंबर डेंसिटी लिख दे, आप समझ जाना एन ई और एन एच की बात कर रहे हैं ये लोग। उसके बाद ऑन डोपिंग, सबको पता है डोपिंग मतलब इम्प्योरिटी मिला देना, है ना। अब जैसे हम इम्प्योरिटी मिला देंगे तो कौन सा वाला मिलाएंगे, या तो ट्राइवेलेंट या फिर पेंटावेलेंट। अच्छा मुझे बताओ, देखो सबको पता है कि पेंटावेलेंट मिलाया तो एन टाइप बनेगा और ट्राइवेलेंट मिलाया तो पी टाइप बनेगा। क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं। On doping with a certain impurity, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कंसंट्रेशन इंक्रीजेस। ओके देखो इलेक्ट्रॉन की मात्रा बढ़ गई। अब इलेक्ट्रॉन की मात्रा जो है बढ़ गई किसके कंपैरिजन में, होल के कंपैरिजन, तो कौन सा होगा, जल्दी नाम बताओ इसका, जल्दी नाम बताओ। इलेक्ट्रॉन की मात्रा बढ़ गई है तो कौन सा वाला होगा? प्रियांशु कुमार एक आंख से देख रहे हो, बहुत बढ़िया। बनाऊंगा बनाऊंगा मैग्नेटिक पे वीडियो बना दूंगा। हम एक एक चैप्टर करके, मतलब चैप्टर नंबर फोर्टीन फिर थर्टीन फिर ट्वेल्व ऐसे करके पीछे से सारे चैप्टर के मैंने दस दस क्वेश्चन बना रखे हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं। टाइप्स हैं, मैं फिर से कह रहा हूँ, वो टॉपिक टाइप्स आपने रट लिए तो जो एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे आप उसे इजीली अटेम्प्ट कर पाओगे, और कोई कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आ गया तब भी अटेम्प्ट कर पाओगे, तो आपके नाइन्टी के प्लस में सिक्योर हो जाओगे। गुन्नू ने बोला एन टाइप, याया ने बोला N type, Anamika P type. Anamika कैसे पी टाइप यार, राहुल ने भी एन टाइप बोला, बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो। एन टाइप semi conductor होता है ना, तो ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ गया तो हमको समझ में आ गया। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था मेरे से, शायद यही क्वेश्चन है हमारा। देखो क्वेश्चन कह रहा है identify the new semiconductor obtain after doping. भाई एन टाइप है, बता दो इनको, बताओ इनको एन टाइप है। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, जा जा देखो दूसरा question B, calculate new holes concentration NH बताओ। भाई साहब ये Numerical है। अब देखो इस Numerical में सिर्फ एक फॉर्मूला, सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मूला यूज होता है, सिर्फ एक, सिर्फ मैं ऐसे के नीचे बताता हूँ आपको। देखो भाई जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन दे दे डोपिंग वाला कि डोपिंग कर दिया, तो बिफोर डोपिंग मैं यहाँ लिख देता हूँ बिफोर डोपिंग, अगर डोपिंग ना की गई है तो याद रखना बच्चों एन ई बराबर होता है एन एच के और बराबर होता है इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर एन आई के। लेकिन अगर आफ्टर डोपिंग की बात करूं मैं, आदित्य सुन रहे हो, आफ्टर डोपिंग की बात कर रहा हूं कारण अगर आफ्टर डोपिंग की बात कर रहा हूं तो बच्चों एन ई इंटू में एन एच मल्टीप्लाई में हो जाता है फॉर्मूला, और इक्वल टू में एन आई का स्क्वायर हो जाता है। बस ये दो, ये वाला फॉर्मूला मेन है, बस ये वाला फॉर्मूला मेन याद रखो, इस टाइप के सारे Numerical सॉल्व हो जाएंगे। वो मेरे से क्या बोल रहे हैं आज वो देखते हैं। पहले तो गिवन लिख देता हूं मैं जल्दी से यहाँ पे कि भैया देखो डोपिंग से पहले कितने थे होल्स इलेक्ट्रॉन की मात्रा ये रही, ये रहा सिक्स इंटू टेन की पावर एट, और डोपिंग के बाद इलेक्ट्रॉन की मात्रा बदल गई तो होल्स तो उतने के उतने ही रहेंगे, तो एनएच लिख दो। एनएच कितने हैं भैया, सिक्स इंटू टेन की पावर एट पर मीटर क्यूब है। इलेक्ट्रॉन की मात्रा कितनी बढ़ गई, तो ये गिवन है यहाँ देखो नाइन इंटू टेन की पावर ट्वेल्व लिखा हो, खो ना लिख देते हैं। Electron, number density of electron is equal to nine into ten की पावर ट्वेल्व पर मीटर क्यूब। या उसके बाद अब हमको बोला गया है कि ना, अब एक काम करो, क्या निकालो, कहाँ है question, number density of hole निकालो, new hole concentration. New hole concentration का ही पूछा है, इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर पूछना चाहिए था इनको। देखो बच्चों यहाँ पे या तो इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर इनको देना चाहिए था, एनआई अगर वो दे देते हैं मेरे को तो मैं निकाल देता एनएच, और अगर उन्होंने एनआई नहीं दिया तो पहले एनआई निकालना पड़ेगा। एनआई कैसे निकालोगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके। क्लियर है? इस क्वेश्चन में माई मिस्टेक है, अगर आपसे क्वेश्चन में एनआई दे रखा होता है इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर, समझ रहे हो, वैसे इस क्वेश्चन को अगर करना चाहो तो ऐसे कर लेना कि शुरू का जो एनई होगा, वैसे होगा भी नहीं, रहने दो, मैं दूसरा क्वेश्चन दे दूंगा आपको, पीडीएफ बना के भेज दूंगा मैं आपको क्वेश्चन। मैं फिर से कह रहा हूं कि अगर क्वेश्चन में इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर एनआई दे रखा है तो आप कैसे निकालोगे, एनएच निकालने के लिए बस एनआई का स्क्वायर अपॉन में ये एनई मल्टीप्लाई में चला जाएगा, एनई गया मल्टीप्लाई में, सॉरी डिवाइड में। और दूसरा एनई निकालना हो तो एनआई का स्क्वायर का एनआई का स्क्वायर और इसी के नीचे जाएगा एनएच। तो ये दो फॉर्मूले यहीं से बन जाते हैं, जिसमें आप नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर डेंसिटी ऑफ होल में से कुछ भी निकाल सकते हो। इसी के नीचे वाला क्वेश्चन देखो, देखो इसमें एनआई दे रखा है, दिख गया मेरे को, देख रहे हो, था मैंने ध्यान नहीं दिया। देखो भैया, ये वाला क्वेश्चन खुद ही कर लोगे आप लोग। जल्दी से क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ो, तो चलो मैं आपके साथ पढ़ देता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि suppose pure silicon crystal has इतने एटम्स, ठीक है भैया, if it doped one ppm, one ppm मतलब होता है parts per million, parts per million जहां सुनो टेन के पावर माइनस सिक्स होता है, याद रखना। कंसंट्रेशन बाय पेंटावेलेंट, देखो भाई फिर से पेंटावेलेंट डाल दिया, तो जहां पेंटावेलेंट हो वहीं पे कौन सा बनेगा, एन टाइप semi conductor बन जाएगा, सही बात है, ठीक है भाई आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्या बोला गया है, as the calculate number of electron and holes given, N I दे रखा है, देखो इस क्वेश्चन में एन आई दे रखा है ना, अब यहाँ से एन ई और एन एच दोनों निकल जाएगा। देखो इस टाइप के क्वेश्चन कैसे करते हैं मैं जल्दी से समझाता हूँ। फॉर्मूला वही है, ये जो फॉर्मूला मैंने ऊपर लिखा है ना, ये वाला फॉर्मूला, इतने फॉर्मूले पे ही ये आठवां टॉपिक है, ये आठवां कॉन्सेप्ट मान लेना, जिसमें आप एन ई इंटू में एन एच इक्वल टू में एन आई स्क्वायर लिखते हो। इस पे Numerical बन सकते हैं इंट्रिंसिक Semi conductor में, समझ रहे हो। और डोपिंग वाला क्वेश्चन सॉल्यूशन करेंगे, आज जाओ जल्दी जल्दी कर दो। देखो कुछ नहीं करना होता है। कितने एटम दे रखे हैं, टेन फाइव इंटू टेन के पावर ट्वेंटी एट, डोपिंग कितनी की गई है, टेन की पावर माइनस सिक्स से, तो जो हमें नंबर ऑफ पेंटावेलेंट है ना, ये तो ये देखो ये पेंटावेलेंट किया गया, इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर दे रखा है हमें पहले से, कितना है वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर सिक्सटीन। तो इस क्वेश्चन में देखो एन आई जो है वो कितना है, वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर सिक्सटीन पर मीटर क्यूब। और क्या दे रखा है, नंबर ऑफ एटम दे रखा है, कितने, फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी एट। अब देखो नंबर ऑफ एटम, जितने एटम होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन्स और उतने ही होल्स माने जाते हैं। तो जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे और नंबर ऑफ होल्स होंगे इंट्रिंसिक में, शुरुआत में, स्टार्टिंग में, वो बराबर होते हैं। वो कितने हैं, फाइव इंटू टेन के पावर ट्वेंटी एट है, ऐसे करके हमने मान लिया। अब उनको उन्होंने क्या किया है, डोपिंग कर रखी है। डोपिंग भी किससे की, पेंटावेलेंट से, तो नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन तो बढ़ जाएगा। अब number density of electron N E जो है वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा अपने पास कि पहले कितने थे, फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी एट, क्लियर। अब इसी चीज को डिवाइड कर दोगे आप डोपिंग से, जो कि कितना है टेन के पावर माइनस सिक्स, तो ये निकल जाएगा नया वाला नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, जो कि हो जाएगा फाइव इंटू टेन की पावर, देखो माइनस ऊपर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा भाई साहब, तो ये हो जाएगा टेन की पावर कितना, प्लस का गया तो अट्ठाईस और छः चौंतीस हो जाएगा। ये हो गया number density of electron new वाला, ओहो ऊपर लिखा गया, एक मिनट, तो ये हो गया न्यू वाला नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये आया। पहले कितना था, इतना, जब डोपिंग नहीं की गई थी। अब कितना हो गया, इतना। नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन ये रहा, नंबर डेंसिटी ऑफ होल में कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि पेंटावेलेंट से किया गया है, समझ रहे हो। तो कितना हो जाएगा, फाइव इंटू टेन के पावर ट्वेंटी एट का ट्वेंटी एट ही रहेगा। और यही सवाल हमसे पूछा गया था कि बताओ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स की मात्रा कितनी होगी। मैं यहाँ पे अंडरलाइन करता हूँ जहाँ पे क्वेश्चन था, ये कह रहा था कि इलेक्ट्रॉन्स और होल्स की मात्रा बताओ। तो भैया इलेक्ट्रॉन की मात्रा ऐसे करके निकाल देंगे, जो कि बढ़ गई होगी। फाइव इंटू के बाद थर्टी फोर हो गया होगा। और होल्स तो उतने के उतने ही रहेंगे यार, होल्स तो ना चेंज होंगे पेंटावेलेंट में। तो ये थे अपने पास अगला टाइप का क्वेश्चन। क्या सबको समझ में आया? ये था हमारा आठवां कॉन्सेप्ट आज का, कि एन ई और एन एच में फॉर्मूला क्या था और कैसे आप इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर दे रखा हो तो दूसरा निकाल सकते हो। जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ कितने बच्चों को समझ में आया, तो हम एक छोटा सा रिकैप लेंगे और फिर लास्ट क्वेश्चन करके यहीं पे क्लास को समाप्त करेंगे। समाप्त। जल्दी से हैंड रेज करके बताओ कितने लोगों को समझ में आया, कितने लोगों को समझ में आया। एक लास्ट क्वेश्चन रह गया, लेकिन उससे पहले हम रिवीजन करेंगे। रिवीजन करना जरूरी है ताकि आपको समझ में आए। पारुल को समझ में आ गया, ठीक है ठीक है। शिफा, याया, दीपांशु, अरे सर आप समझाओ और समझना ऐसा हो सकता है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता। अर्जुन को हो गया, नितिन का बहुत बढ़िया, Pragya, Priyanshu, Nidhi, Zoya, thank you thank you. Priyanshu, आ भाई साहब इमोजी, ठीक है। चलो एक बार जल्दी जल्दी से एक छोटा रिकैप ले ले ताकि आपको समझ में आए कि आज हमने क्या क्या गेन किया है। बिल्कुल स्टार्टिंग से चलते हैं। ये पीडीएफ भी मैं बाद में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसको डाउनलोड करके इसी को एक बार देख लोगे ना तो समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या था हमारे पास, ये वाला पोर्शन। पहला पार्ट ये है जिसमें हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर। अगर रेक्टिफायर हाफ है तो सेम फ्रीक्वेंसी, फुल है तो डबल फ्रीक्वेंसी। ये हो गया पहला टॉपिक। दूसरा टॉपिक आपको देखते ही याद आ गया होगा। दूसरा टॉपिक में है कि भैया अगर हाफ रिवर्स बायस है तो सर्किट काट दो, और फॉरवर्ड बायस है तो करंट फ्लो होगा, V equal to I R लगेगा। फॉरवर्ड में V equal to में I R और रिवर्स में सर्किट को कट्टिस कट्टिस खेल दो भैया। सही बात है, ये हमारा दूसरा कॉन्सेप्ट था। क्लियर। तीसरे कॉन्सेप्ट में मूव करते हैं बच्चा, ये रहा। हो, ये वाला याद है, Numerical बन जाता है जिसमें Numerical का बनता है कि अगर दूसरा कलर लेने दो, अगर डायोड फॉरवर्ड में है तो करंट तो फ्लो होगा, लेकिन डायोड पर भी वोल्टेज दे रखा उन्होंने। अगर गलती से डायोड पे वोल्टेज दे दे तो हम माइनस करेंगे। पहले वी नेट निकालेंगे, वी नेट कैसे निकालोगे, माइनस करके V minus we diode कर देता हूं मैं, और फिर V equal to मैं I R लगा दोगे। समझ में आया सबको? क्या ये सबको क्लियर हुआ? ये हमारा तीसरा कॉन्सेप्ट था। चौथा कॉन्सेप्ट जल्दी मूव करते हैं, नीचे आते हैं कि भैया फॉरवर्ड और रिवर्स बायस पहचानना आना चाहिए, इसमें गलती मत करना, बहुत सिली मिस्टेक होती है बच्चों से और फिर बच्चे बाद में पछताते हैं कि इतनी छोटी छोटी चीज़ों पे गलती करके आ गए। फिर पांचवा टॉपिक यहीं पे है कि फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। पांचवा है फॉरवर्ड एंड रिवर्स में डिफरेंस, छह पॉइंट का डिफरेंस मैंने दिखवा रखा है, उसको रटो बस।
छठा पॉइंट ये रहा अपने पास, जो कि मैंने ऑलरेडी मार्क कर रखा है कि एन टाइप की मोबिलिटी ज़्यादा होती है, इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी ज़्यादा होती है और एन टाइप में इलेक्ट्रॉन्स भी ज़्यादा होते हैं। सातवां कॉन्सेप्ट ये वाला, जिसमें वो आपसे रेजिस्टेंस पूछ सकते हैं, कंडक्टिविटी पूछ सकते हैं और करंट पूछ सकते हैं। सातवां कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया टेम्परेचर के साथ, कि टेम्परेचर रेजिस्टेंस के साथ डिक्रीज और बाकी करंट और कंडक्टिविटी टेम्परेचर के साथ इंक्रीज। बस यहाँ वाला कॉन्सेप्ट, ये जो ये वाला है, ये वाला दो हिस्सा याद रखना बस, एक और दो आया। चलो भाई साहब आठवें कॉन्सेप्ट में मूव करते हैं, जो कि अपने पास ये फॉर्मूला था। आठवां कॉन्सेप्ट मतलब ये फॉर्मूला, इसमें Numerical आ सकते हैं, चिंता मत करो। इंटेंसिव चार्ज कैरियर आपको गिवन होगा, एन ई और एन एच में से एक निकालना पड़ जाएगा। इसके कुछ क्वेश्चन एक्स्ट्रा मैं अलग से पीडीएफ बना के आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, सॉल्व कर लेना एक बार, बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। ये चैप्टर बहुत आसान है, इस पे नंबर गंवाना ना मतलब दुख वाली बात है भाई साहब। और चलो आज की क्लास का लास्ट टॉपिक नौवे कॉन्सेप्ट और दसवां क्वेश्चन पे आते हैं। देखो भाई साहब दसवां क्वेश्चन पढ़ लेते हैं जल्दी जल्दी। क्वेश्चन क्या है, explain forward and reverse bias of the PN junction diode with the help of circuit diagram. Explain the uses of half wave rectifier. अब देखो ये फिर से रेक्टिफायर ही घूम के आ गया और इसको भी नोट्स में मैंने अवेलेबल कर रखा है आपके लिए। मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को लिया जानबूझ के था मैंने, ताकि आपको ग्राफ का मैं अंदाजा दे सकूं, ठीक है। आप डिफरेंस पढ़ लेना फॉरवर्ड बायस रिवर्स बायस में, हाफ वेव रेक्टिफायर का uh, क्या यूज है और फुल वेव रेक्टिफायर का क्या यूज है, दोनों के कम से कम दो दो यूज याद करके जाना। गलती से एक नंबर में पूछ लिया कि दो यूज बताओ तो फिर फंस जाते हैं बच्चों, उस टाइम भी याद नहीं आ रहा होता है। लेकिन मुझे जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझाना है वो मेन ग्राफ का है। मैं कहता हूँ फॉरवर्ड बायस, फॉरवर्ड बायस्ड और दूसरा रिवर्स बायस, रिवर्स बायस और तीसरा कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ। याद आ गया, कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ। कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ में फॉरवर्ड बायस में रिवर्स बायस में क्या ग्राफ याद आ रहा है बच्चे? ग्राफ बना तो लेते हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप भी बना लोगे। बताओ बच्चे गलती कहाँ करते हैं, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, रिवीजन ही तो कर रहे हैं हम, जल्दी बताओ बच्चे कहाँ गलती करते हैं। भैया सबसे पहला गलती जो करते हैं ना बच्चे, सबसे पहला गलती और मेजर गलती में से एक वो है एक्सिस लिखने में। ये सारे के सारे आईवी ग्राफ है, ये भी आईवी ग्राफ है, ये भी आईवी ग्राफ है। अच्छा ये वाला ग्राफ तो बनेगा ही नहीं, रिवर्स बायस में फ्लो फ्लो में बनाओगे तो फोर्थ क्वाड्रेंट बनेगा वो, तो रुक जाओ, ऐसे करके बना दिया अपन। ये हमारा हो गया फोर्थ क्वाड्रेंट। और ग्राफ किसका है, अगेन वाई एक्सिस में आई रहेगा और एक्स एक्सिस में वी रहेगा, आई और वी ग्राफ। लेकिन बच्चों फॉरवर्ड बायस में यहाँ पे मिली एम्पियर होता है, ये बच्चे लिखना भूलते हैं, यहाँ पे माइक्रो एम्पियर होता है, ये बच्चे लिखना भूलते हैं। क्या कोई आप में से ऐसा कह रहा है ना मैंने भूलता हूँ, बोल भी मत देना भाई साहब, सब भूलते हैं, बहुत सिली मिस्टेक्स हैं।
बहुत बढ़िया, आदित्य पाल ने पहले बता दिया कि एक्सिस में गलती होती है। और ग्राफ कैसे बनेगा? ग्राफ बनेगा इसका एक्सपोनेंशियल, इसका पहले तुचुक तुचुक मरा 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 जाएगा, एकदम से धपाक नीचे गिर जाएगा। जहां धपाक गिरे उसे क्या कहते हैं? वी बी ब्रेकडाउन वोल्टेज, याद आया? और इसमें इन दोनों ग्राफ को फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस को जोड़ दो, कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ बन जाता है यार पीएन जंक्शन डायोड का। तो इस ग्राफ को ऐसे करके इंक्रीज कर दो और इसको धपाक धपाक मारते हुए लेके जाओ और फिर धपाक गिरा दो, ऐसे करके वी बी लिख दो ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो ये तीन ग्राफ आपको याद होने चाहिए थे और यहीं पे रेक्टिफायर का यूज याद करोगे आप। तो ये था हमारा आज का नौवां कॉन्सेप्ट। आई होप कि आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। कितने कॉन्सेप्ट थे? नौ। मैं जल्दी से लिख दूं क्या? कहो तो मैं नौ के नौ कॉन्सेप्ट लिख दूं एक बार जल्दी से। कह रहा हो कोई कह रहा हो कि नौ के नौ कॉन्सेप्ट एक साथ लिख दूं यहाँ पे नीचे semi conductor में आज की? कितना टाइम हुआ है अब तो दस बीस हुए हैं यार, बस एक घंटे के बस होने वाले। और एक घंटे में देखो पूरा चैप्टर आप ऑलमोस्ट आपने रिवाइज कर लिया है, बस इनको एक बार याद कर लेना। ठीक है, विवेक कह रहा है भैया बता दो। देखो बच्चों, आप लोग कह रहे हो तो मैं बता देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट जो आएगा वो ये था, गुन्नू ने भी कहा है, ठीक है ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट सुन रहे हो? चलो अब मन मन में रिवाइज करते रहना, अकेले अकेले नहीं करूंगा, मन मन में रिवाइज करते रहना। आपकी कैचिंग पावर इतनी है कि आप तुरंत पढ़ के तुरंत याद कर सकते हो। ट्वेल्थ क्लास के सीनियर मोस्ट क्लास के क्लास के स्टूडेंट हो यार। आ जाओ। सबसे पहला क्या था कि हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर का कॉन्सेप्ट था। हाफ में आउटपुट फ्रीक्वेंसी बराबर होती है इनपुट फ्रीक्वेंसी के, और फुल में कहा था कि आउटपुट फ्रीक्वेंसी जो है वो डबल हो जाती है इनपुट फ्रीक्वेंसी के, पचास का सौ बन जाता है। दूसरा कॉन्सेप्ट कि भैया रिवर्स बायस में करंट फ्लो नहीं करता, उसको काट के हटा दो, आई कितना हो जाएगा जीरो। और फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो करता है, सॉरी are लिख दियो मैंने, एफ लिखना तो रुक जाओ रुक जाओ। दूसरा जल्दी जल्दी देखते रहना, फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो करेगा और आई कितना निकालोगे वी बाई आर करके। तीसरा कॉन्सेप्ट इसी से मिलता जुलता था, जिसमें अगर गलती से डायोड के ऊपर वोल्टेज लिख दिया तो, तो क्या करेंगे, ऐसे करके दे दिया। मान लो एग्जांपल के लिए ये मैं दे देता हूँ, ऐसे करके न्यूमेरिकली बना देता हूँ, ये 20 वोल्ट है और यहाँ पे लिख रखा है कि 1.5 वोल्ट लिख रखा है ऐसे करके, ठीक है। और यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा दिया मैंने, और रेजिस्टेंस लगा दिया मैंने कितने का, उन्नीस दूना अड़तीस एक उनचालीस, थर्टी नाइन ओम का ले लो, ठीक है। ऐसे करके क्या कैलकुलेट हो जाएगा ये, आसान कर देता हूँ, आसान कर देता हूँ, थर्टी सेवन ले लो तब आसान हो जाएगा ये। थर्टी सेवन, इसका numerical आप खुद ही कमेंट करके बताओ, थर्टी सेवन अभी मत करना, चलो बाद में नीचे कमेंट कर देना। तो इसमें क्या करना होता है सबको पता है कि इस टाइप के क्वेश्चन में जब डायोड पर वोल्टेज लिख दे तो वी नेट निकालोगे कैसे, माइनस करके फॉरवर्ड बायस में, डायोड फॉरवर्ड बायस में होना चाहिए याद रखना। तो दो बीस माइनस वन पॉइंट फाइव करूंगा, it will be eighteen point five. अब ये वोल्टेज निकल गया, रेजिस्टेंस दे रखा होगा, डिवाइड कर दो, आंसर निकल जाएगा। चौथा कॉन्सेप्ट सुन रहे हो, चौथा कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं। और चौथे कॉन्सेप्ट में क्या आता है अपने पास, टेम्परेचर वाला हिस्सा नहीं लूंगा, चलो टेम्परेचर वाला हिस्सा ले रहा हूँ कि रेजिस्टेंस जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है।
लेकिन करंट और कंडक्टिविटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के। याद आया? पांचवा कॉन्सेप्ट हम लेंगे, वो एन टाइप पी टाइप याद है? किसकी कंडक्टिविटी ज्यादा थी? एन की। क्यों? क्योंकि मोबिलिटी की बात करते हैं उसमें सबसे पहले mobility of electron is greater. Point five आ रहा है आदित्यपाल का, ठीक है, अभी चेक कर लेते हैं भाई साहब। Mobility of electron is greater than mobility of hole, याद आया? और number density of electron is greater than number density of hole in N type. बच्चों को ये भी भूल जाते हैं कुछ बच्चे। और एन एच अगर ज्यादा हो एन ई से तो ये कौन सा है? पी टाइप। समझ रहे हो? मैं पूरा चैप्टर रिवाइज कर दूंगा, आपको कुछ चिंता करने की जरूरत ना है। देखो फिर छठा कॉन्सेप्ट पे आते हैं। छठा कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूँ जिसमें हमने किया था कि एन ई और एन एच वाला फॉर्मूला। सबको पता है कि एन ई एन टू में एन एच जो है वो आप याद रखोगे कि एन आई का स्क्वायर होता है। अब यहाँ से एन ई बोले तो एन ई निकाल दो, एन एच बोले तो एन एच निकाल दो। सातवां कॉन्सेप्ट हम लेंगे जिसमें हमको सिर्फ पहचानना पड़ता है कि फॉरवर्ड बायस की रिवर्स बायस, आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन आइडेंटिफिकेशन में क्या करते हैं कि अगर पी हायर पोटेंशियल पे है, हायर मतलब ज्यादा होना चाहिए, तो वो फॉरवर्ड है, और अगर एन हायर पे है तो सिर्फ पी को देख लिया करो। मैं बच्चों को बार बार कहता हूँ कि पी और एन में जाया मत करो, बस पी पी को देख लिया करो। पी अगर हायर पे है तो फॉरवर्ड, और पी अगर लोअर पोटेंशियल पे है या फिर माइनस के बैटरी से कनेक्टेड है तो रिवर्स बायस, सीधे सीधे ऐसे करके हमने लिख दिया। सात कॉन्सेप्ट हो गए। आठवां कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था ग्राफ। ये हमारा आठवां कॉन्सेप्ट यहाँ पे ले लेते हैं। ग्राफ, ग्राफ सिर्फ फॉरवर्ड बायस रिवर्स बायस में है। और नौवां कॉन्सेप्ट और last concept of the class that is कि भैया वो मत भूलना, फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में डिफरेंस। मैं फिर से कह रहा हूँ, इस पे क्वेश्चन बनने के फुल चांसेस हैं डिफरेंस पे। डिफरेंस कितने पॉइंट का है? छह पॉइंट का। वो कुछ भी पूछ लेंगे आपसे, बोलेंगे कि बताओ डिप्लीशन रीजन का इंक्रीज होगा कि डिक्रीज होगा जब मैंने फॉरवर्ड बायस कर दिया, या फिर बैरियर पोटेंशियल का बताओ क्या होगा, इंक्रीज की डिक्रीज इन रिवर्स बायस, ऐसे करके क्वेश्चन पूछेंगे। ये पॉइंट रट लेना, मैं फिर से कह रहा हूँ, याद कर लेना, इस पे Numerical आ मतलब कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये तो टोटल नौ कॉन्सेप्ट और नौ टॉपिक। मैं थोड़ा इसको जूम आउट करता हूँ ताकि आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लेना इसकी। ये रहे अपने नौ के नौ, ये है अपने पास नौ के नौ कॉन्सेप्ट जिस जो कि हमने आज Semi conductor में कवर करे हैं। ये Semi conductor के कॉन्सेप्ट थे जिसपे Numericals भी आ सकते हैं और आपके कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी बन सकते हैं। अगर गलती से आपका वो केस स्टडी बन गया तो भी आप इजीली इसको सॉल्व कर पाओगे। अब मुझे जल्दी से बताओ क्या सबको समझ में आया? एक बार तो कमेंट करने की हो रही है यार, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ मेरे को, मजा आया? मजा आया तो जल्दी बताओ मजा आया कि नहीं आया।
जल्दी बताओ ताकि मैं हर चैप्टर का आपको ऐसे ही मेन मेन टॉपिक बता सकूँ और आप Numerical को इजीली सॉल्व कर सको। हाँ हाँ हाँ, लाइक कमेंट एंड शेयर। अच्छा दीपांशु कह रहा है, thank you, thank you for commenting. चलो बहुत बढ़िया, मेरे को बहुत मजा आया। वैसे मैं पहली बार ऑनलाइन क्लास तो मैंने बहुत बार ले रखी है, लेकिन live पहली बार आया था भाई साहब, और आप लोगों के सपोर्ट में बहुत मजा आया। You all are अच्छा बच्चा, सबके सब अच्छे बच्चे हो आप लोग। चलो thank you, thank you so much. आज की live class यहीं समाप्त करते हैं और इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट live class में, जिसमें मैं आपको एक और चैप्टर यानी कि न्यूक्लियाई के मोस्ट Important Question कराऊंगा। फिर न्यूक्लियाई, फिर एटम, फिर डुअल नेचर, ऐसे करके हम पीछे चलते रहेंगे। चलो आज के लिए इतना ही। Thank you for attending this live class and bye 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 bye. देखो यहाँ पे मैंने सारे बना रखे हैं। बाय बाय बच्चे, कल क्लास है कि नहीं है मैं बता दूंगा, ठीक है। बाय।